राजधानी दिल्ली अभी परदूशन की मार से उभरी भी नहीं थी कि मौसम सितम ढ़ाने को तैयार बैठा है मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है जिसके अनुसार दिल्ली के तापमान में 13 दिसंबर से गिरावट आने की संभावना है जबकि 15 दिसंबर के बाद से ठंड बढ़ जाएगी तापमान में गिरावट की बात करें तो अधिक्तम और नियुनतम तापमान में 2 डिगरी की गिरावट की संभावना है IMD के अनुसार 16 दिसंबर तक अधिक्तम तापमान 24 और 99 तापमान 6 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने की संभावना है इसके साथ ही System of Air Quality and Weather Forecasting and Research ने कहा है कि अगले तीन दिनों के लिए सतही हवा की गती 6-8 किलोमीटर प्रति खंटा की रफ्तार से चलेगी वहीं अधिक्तम तापमान 27 और 26 डिग्री सेल्सियस के बीच और 99 तापमान 8-9 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा सफर एजन्सी ने अपने पूर अनुमान में कहा है कि इन कारणों से दिल्ली की एक्यूआ आई खराब इस्थिती में होनी की संभावना है दिल्ली में प्रदूशन का अस्तर भी बीते कुछ दिनों से लगातार कम आका जा रहा है बीते दिनों ही दिल्ली की हावा में प्रदूशन का अस्तर बहुत खराब स्रेणी और कमभी रिस्थिती में पहुँच गया था जिसके बाद प्रशासन की ओर से निर्माड कार्यों और तोड फोर पर रोक लगाई गई थी जैसे ही प्रदूशन के अस्तर में कमी दर्ज की गई वैसे ही सभी प्रकार के प्रतिबंदों को हटा लिया गया दिल्ली में फिलहाल अभी तक इतनी ठंड नहीं पड़ी है जितनी दिसंबर के महीने में अमूमन पड़ती है अभी दिन में गुनगुनी धूप निकल रही है तो सुबा कोहरा भी देखने को मिलता है लेकिन पहाडों में एक कमजोर पक्षमी विश्चोप के असर के चलते तापमान में कुछ इजाफा हुआ है मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो-तीन दिन में मौसम यूटर ने लेगा और तापमान में भारी गिरावट दर्ज की जाएगी पहाडी परदेशों में बरभबारी 10 दिसंबर से हो रही है जमू कस्मीर के हूचे इलाकों में लगातार बरभबारी जारी है जिससे नियुंतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है वह हिमाचल परदेश और उत्राखंड के पहाडी इलाकों में बरभबारी का सितम जारी है पहाडों पर बरभबारी के करण मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ जाएगी हाला कि दिल्ली में अभी कड़ाके की सर्दी का इंतिजार है बाकी मैदानी इलाकों की बात करें तो राजस्थान के चुरू में नियुंतम तापमान पांच डिगरी तक पहुँच गया है कुई मद्द प्रदेश उत्तर प्रदेश पंजाब और हर्याना में भी पारा गिरा है चक्रवाद मैंडूस के बाद दक्षण के राज्यों में भी मौसम बदला है